जै श्री राम जै बजरंग बली कैसे हैं आप दोस्तों? आप सभी बहुत खुश होंगे. बजरंग बली की कृपा आप पर बनी रहे. आपका बहुत बहुत स्वागत है. मेरे यूट्यूब चैनल मां की रसोई ब्लॉक में आप सभी की शिकायत रहती हैं कि उनके साथ कुछ उल्टा पुल्टा होने लगता है. हर काम बनते बनते बिगर जाते हैं. कोई भी काम नहीं बन पाता है. कोई भी काम उनकी इच्छा के अनुसार नहीं हो रहा है. अपने ही घर में एक अलग सी घुटन महसूस हो रही है. इन सबसे छुटकारा पाना चाहते हैं. आपका किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है, बुरे बुरे ख्याल आते हैं, दिन भर टेंशन बनी रहती है, चाहे वह पढ़ाई से संबंधिक प्रॉब्लम हो, या परिवार से संबंधित या किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है, तो आज की इस वीडियो में आपके लिए बहुत खा पाना चाहते हैं, तो कमेंट में जै श्री राम, जै हनुमान अवश्य लिखें, आज हम आपको बताएंगे कि बस आपको सुबह उठते ही ये दो शब्द बोलने हैं, इससे आपकी जो भी इच्छा है, वह पूरी हो जाएगी, बिना पूजा के ही आपको इसका इतना फल प पाना चाहते हैं, अगर आप एक विद्यार्त ही है, तो भी इस उपाय को आप कर सकते हैं, सिर्फ घर के बढ़ों को ही नहीं, बच्चों को भी इया हुपाय करना चाहिए, इससे आपका मानसिक विकास इतना मजबूत होगा कि परीक्षा में अवश्य सफलता मिलेगी, और घर की स्त्रियां भी इस उपाय की अवश्य करें, सुबह ये दो शब्द बोलने हैं, इसमें आपको स्नान तक करने की जरूरत नहीं है, वैसे तो भगवान से जुड़े हर कार्य में स्वच्छता का ख्याल रखना पड़ता है, स्वच कपड़े धारन करने होते हैं, और इस तो घर में उत्तम संतान की प्राप्त होती है, जो आपके लिए भागिशाली सिध्ध होगा, और आपका वैवाहिक जीवन भी बहुत अच्छा हो जाएगा, और इतना शुबफल आपको मिलेगा, जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते, इसी तरह बड़े बुजुर्ग और अच्छे स्वास्थे के लिए, और व्यवसाय और जॉब वाले व्यक्ति अपने काम में उन्नती ये इस उपाय को कर सकते हैं, या फिर कोई व्यक्ति अपने जीवन को उत्तम करना चाहता है, अपनी इच्छा को पूरी करना चाहता है, तो सुबल के समय इस अच्छा चाहे वर श्री राम हो, चाहे हनुमान बाबा, चाहे नीम करोली वाले बाबा या फिर भोले बाबा हो, जिसको भी आप पूछते हो सभी भगवान एक दूसरे का समायोजित अंश है। सारे कार्य बनाते हैं, इसलिए हमें सुबह की शुरुआत इसी से करनी चाहिए, ताकि हमारा समय अच्छा बीते। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, कमेंट में जय श्री राम लिखें, इश्वर की कृपा से आपका समय अच्छा बीते।